Hello students, I welcome all of you in Kenes Educare. Today we are learning the new chapter which name is fractions. आज हम लर्न कर रहे हैं फ्रैक्शंस के बारे में। अभी ये फ्रैक्शंस होता क्या है उसे हमें लर्न करना है। देखिए ये आपका चैप्टर है सिक्स Mathematics NCERT. तो स्टूडेंट्स अब तक हमने होल नंबर्स देखे, नेचुरल नंबर्स देखे। अभी समटाइम्स यहाँ पर कुछ नंबर्स होते हैं जैसे कि वन एंड टू, वन अपॉन टू ये नंबर मैंने यहाँ पर लिखा है, तो ये इसे क्या कहेंगे, इसका मीनिंग क्या है, ये कौन से नंबर है। अब तक हमने only one, two, three, four and up to infinite ऐसे नंबर देखे जो यहाँ पर होल नंबर्स है। ओके, अभी sometimes this numbers we can represent in this manners also, मतलब वन अपॉन टू इसे इस मैनर्स में हम यहाँ पर लिख सकते हैं। तो इसे कैसे लिखते हैं, इसका यहाँ पर मीनिंग क्या है, उसे यहाँ पर comparison, for example two numbers है, जैसे कि हम यहाँ पर सेवन एंड एट में आसानी से कह सकते हैं कि एट इज ग्रेटर देन सेवन। तो यहाँ पर ऐसे नंबर्स आए तो वहाँ पर उसे कैसे कंपैरिजन किया जाता है, उसमें कैसे कंपैरिजन करना है, उसके कौन-कौन से वैरायटीज ऑफ टाइप्स है। समटाइम्स नंबर ऐसे भी दी जाते हैं तो थ्री एंड हाफ ऐसे भी नंबर होते हैं, तो इसे कैसे रीड करना है, ये सभी बातें हमें इस पूरे चैप्टर में लर्न करनी है। ओके, तो ये स्टार्ट करते हैं फ्रैक्शंस चैप्टर को फ्रॉम द इंट्रोडक्शन से। So Subhash had learned about fractions in classes. यहाँ पर देखिए फोर एंड फिफ्थ में उसने लर्न किया था। आपने भी ऑलरेडी फिफ्थ स्टैंडर्ड का जो आपका Math-Magic बुक है उसमें भी फ्रैक्शंस क्या होते हैं उसका इंट्रोडक्शन देखा है ऑलरेडी। ओके, तो so whenever possible he will try to use fraction. वो क्या करता है, Fraction यूज करना स्टार्ट करता है। Okay, so one occasion, uh, was when he forgot, uh, his lunch at home. His friend Farida invited him to share her lunch. Okay, मतलब उसका जो, उसकी जो फ्रेंड थी फरीदा, उसने उसे बुला लिया कि आजा, अ, तू मेरे टिफिन में से, अ, थोड़ा सा लंच कर ले। Okay, so she had five puris in her lunch box. उसके जो लंच बॉक्स था उसमें कितने थी पूरीज, फाइव पूरीज थी। So Subhash and Farida took two puris each. Okay, ठीक है, अभी देखिए फाइव पूरीज है ना, तो वन, ये टू, थ्री, फोर एंड फाइव। ओके, तो इनमें से दो लिया यहाँ पर सुभाष ने, दो लिए यहाँ पर फरीदा ने, अभी बची एक। तो हम क्या करते हैं यूजुअली, अभी देखिए हमारा बेस्ट फ्रेंड है तो हम यहाँ पर ऐसे थोड़ी ना कहते तू, अ, मैं तीन खाऊँगा और तुझे ही दो दूँगा, ऐसे थोड़ी ना कहते। हम क्या करते हैं, करेक्ट, हम यहाँ पर उस पूरी को इक्वली डिवाइड करते हैं इन टू पार्ट्स में। तो ये पार्ट्स क्या होता है, इसे हम क्या कहेंगे, अगर हमें मैथमेटिकली यहाँ पर रिप्रेजेंट करना है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर इसे कहेंगे टू एंड हाफ। ओके, क्या कहते हैं, two and half. Okay, so देखिए, then Farida made two equal halves of the fifth puri and gave one half to Subhash and took the other half herself. Okay, उसने क्या किया, आधी पूरी दे दी सुभाष को एंड आधी खुद के लिए रख दी। So thus both, uh, Subhash and Farida had two full puris and one half puri. Okay, तो यहाँ पर दो पूरीज, पूरी की पूरी यहाँ पर दोनों को मिल गई एंड हाफ हाफ दोनों को मिल गई। ओके, सो यहाँ पर हम क्या लिखते हैं इसे मैथमेटिकल में, two puris and half puri Subhash को मिली, two puris and half puri यहाँ पर फरीदा को मिली। ठीक है, so where do you come across situation with the fraction in your life? So देखिए यहाँ पर there are many of the situations that which, uh, मतलब उनमें फ्रैक्शंस वाली जो वैल्यू होती है वो आती है। ऐसे बहुत सारी है सिचुएशन। आप क्या, आपको क्या करना है, यहाँ पर एक एक्टिविटी देता हूँ यहाँ पर, तो आपको क्या करना है, ऐसे कौन-कौन से सिचुएशन होते हैं जहाँ पर आप फ्रैक्शंस यूज करते हैं। अभी आपको Fraction तो पता है क्या होता है, Fraction मतलब यहाँ पर न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में ऐसे कुछ वैल्यूज लिखी जाती है, जैसे कि वन एंड टू है, थ्री फोर्थ है, okay, then after that, uh, one and fourth भी ऐसे हमने देखा था, वन एंड फोर्थ है। ये यहाँ पर कैसे यूज किए जाते हैं हमने क्लॉक्स में भी देखे थे, ठीक है। आ-, आपको याद आ रहा है half and one and fourth कैसे डिनोट किया जाता है इन क्लॉक। एक क्लॉक था उसमें मुझे, अ, हाफ रोटेशन, हाफ रिवोल्यूशन यहाँ पर, अ, उसे डिनोट करना है, देन वन थर्ड रिवोल्यूशन मुझे डिनोट करना है। तो ये सभी बातें हमने ऑलरेडी प्रीवियस चैप्टर में भी लर्न की थी, ठीक है। So Subhash know that, uh, one half is written as one by two. उसको पता है कि वन एंड हाफ जो है वन अपॉन टू ऐसे लिखा जाता है। अभी ये वन अपॉन टू है क्या, देखिए जो पूरी थी उसके हमने कितने पार्ट्स बनाए, यहाँ पर इक्वल टू पार्ट्स हमने बनाए, ठीक है। तो ये फर्स्ट पार्ट और ये सेकेंड पार्ट। तो यहाँ पर मैथमेटिकली हम क्या करते हैं, एक, अ, एक लाइन खींचते हैं, तो इसके नीचे जो वैल्यू लिखते हैं हम उस, अ, जो वैल्यू होती है उसे हम डिनोमिनेटर कहते हैं, और जो ऊपर लिखा जाता है वो जो मतलब यहाँ पर जो स्पेस है उसे हम न्यूमरेटर कहते हैं। ओके, अभी कितने पार्ट्स, अभी देखिए ये एक पार्ट मिला सुभाष को और एक मिला फरीदा को। तो अगर मुझे यहाँ पर, यहाँ पर सुभाष का पोर्शन जि-, जितना उसे मिला है वो मुझे रिप्रेजेंट करना है इन द मैथमेटिकल में, तो मैं क्या लिखता हूँ, तो टू टोटल पार्ट्स में कितने पार्ट्स है, one and two, two total parts में से उसे एक यहाँ पर पार्ट मिल गया। So we can write it as a one upon two. Okay, so मतलब कितने पार्ट्स हमने डिवाइड किए, वो जो पूरी थी उसको हमने टू पार्ट्स में डिवाइड किया एंड उसमें से एक पार्ट हमने सुभाष को दे दिया, मतलब फरीदा ने उसको दे दिया। Okay, so while eating he further divided his half puri into two equal parts. अभी उसने क्या किया, जो उसकी हाफ पूरी थी उसको अगेन उसने, अ, और हाफ में डिवाइड किया, ठीक है। सो देखिए यहाँ पर दिख रहा है हमें ऐसे उसने हाफ पार्ट में और डिवाइड किया।
So, uh, into two equal parts and ask Farida what fraction of the whole puri was that piece. अभी यहाँ पर देखिए उसे कितने मिले हैं पार्ट्स, यहाँ पर टू पार्ट्स अगर हम मान के चलते हैं, टू पार्ट्स यहाँ पर, अ, सुभाष को मिले एंड टू पार्ट्स यहाँ पर फरीदा को मिले। तो टोटल कितने पार्ट्स है पूरी के यहाँ पर, टोटल फोर पार्ट्स है। एंड अगेन यहाँ पर देखिए ऊपर कितना आ जाएगा, टू पार्ट्स, फोर में से टू पार्ट्स यहाँ पर सुभाष को मिले हैं, तो Fraction क्या बनता है, two upon four. But students अगर हम यहाँ पर इसे कंबाइन करते हैं तो ये यहाँ पर क्या बनता है, हाफ बनता है ना, वन अपॉन टू बनता है। तो इसका मतलब two upon four and one upon two यहाँ पर क्या है, इक्वल वैल्यू बनती है। ओके, तो इसे हम इक्विवेलेंट Fraction कहते हैं। अभी आने वाले पार्ट में हम देखेंगे इक्विवेलेंट Fraction क्या होता है। Okay, so without answering Farida also divided her portion of the half puri into two equal parts and keep them besides Subhash, uh, shares. Okay, जैसे कि यहाँ पर दिख रहा है आपको। So she said that these four equal parts together make one whole. Okay, मतलब ये चारों भी मिलके एक पा-, पूरा पार्ट्स बनाता है। So each equal part is one fourth of one whole puri and four parts together will get one. मतलब यहाँ पर देखिए जो पूरी थी हमने इसके फोर पार्ट्स बनाए, तो एक पार्ट अगर मुझे डिनोट करना है तो हम लिखते हैं वन अपॉन फोर, फोर में से एक पार्ट्स हमने ले लिया। ओके, तो उसे क्या कहते हैं, वन फोर्थ। तो इस पोर्शन को हम क्या कहेंगे, वन फोर्थ पोर्शन कहेंगे ऑफ that पूरीज। ठीक है, अभी मुझे टोटल यहाँ पर दिखाना है तो हम क्या कहते हैं, वन होल। ये पूरी कितना है, ये एक पूरी है ना, एक ही है ना ये, यस, तो हम यहाँ पर वन होल नंबर्स कहेंगे। अभी वन होल को अगर मुझे Fraction में डिनोट करना तो हम क्या लिखते हैं, फोर अपॉन फोर। अभी देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर जो डिवाइड मतलब ये जो साइन है इसे डिवाइड भी हम यहाँ पर कर सकते हैं। मतलब अगर यहाँ पर देखिए फोर को मैंने डिवाइड किया तो I will get the answer one. So four upon four is equ-, is also equal to one. Okay, तो फोर अपॉन फोर और वन भी हम यहाँ पर लिख सकते हैं। ओके, सो व्हेन बिकॉज फोर में से फोर पार्ट्स, देखिए अगर मैं आपको फोर में से फोर पार्ट्स दे रहा हूँ मतलब टोटल एक पूरा दे रहा हूँ ना मैं, पूरा एक पार्ट मतलब जो पूरी है, पूरी पूरी जो आपको मिली है वो पूरा मैं दे रहा हूँ, करेक्ट। तो इसलिए फोर अपॉन फोर यहाँ पर वन हो जाएगा। So when they ate they discuss what they had learned earlier. Okay, उन्होंने क्या लर्न किया था उसने डिस्कस किया। So three parts out of four equal parts is called three fourth. उसे हम क्या कहते हैं, रीड करिए मेरे साथ, कैसे रीड करना है, थ्री फोर्थ पोर्शन। रीड करिए मेरे साथ again, three fourth portion. Similarly three upon seven, three देखिए three upon seven is obtain when we divide a whole into seven equal parts. देखिए मतलब जो पूरी थी उसको अगर हम यहाँ पर सेवन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, जैसे कि यहाँ पर कितने पार्ट्स में डिवाइड, one two three four five six seven, यहाँ पर एट पार्ट्स में किया है। अगर मैं उस पूरी को सेवन पार्ट्स में डिवाइड करता हूँ तो उसमें से थ्री पार्ट्स मतलब थ्री सेवन में से थ्री पार्ट्स हमने दे दिए। ओके, ऐसे कहा जाता है। ओके, जैसे कि यहाँ पर डायग्राम में एट पोर्शन दिया है तो इसका एक पोर्शन क्या हो जाएगा, वन अपॉन एट कहलाएगा।
जैसे कि यहाँ पर अनदर एक डायग्राम है, यहाँ पर देखिए एक जो रेक्टेंगल है उसके कितने पोर्शन बनाए, one two three four five six seven. यहाँ पर सेवन है एंड सेवन में से कितने पार्ट्स हाईलाइटेड है, यहाँ पर three parts are highlighted, so we call it as a three seventh. Okay, तो ये पोर्शन कितना हो गया, थ्री सेवन पोर्शन हो जाएगा पूरे डायग्राम, मतलब ये जो पूरा रेक्टेंगल है उसका ये थ्री सेवेंथ पोर्शन हो जाएगा। Okay, so Farida said that we have learned that a fraction is a number representing part of a whole. Okay, जो Fraction क्या करता है, एक नंबर है जो रिप्रेजेंट करता है पार्ट ऑफ होल का। The whole may be a single object और अ ग्रुप ऑफ ऑब्जेक्ट्स, मतलब जो होल है ये सिंगल ऑब्जेक्ट भी हो सकता है या तो ग्रुप ऑफ ऑब्जेक्ट्स भी हो सकता है। So Subhash observe that the parts have to be equal. यहाँ पर देखिए उसने यहाँ पर ऑब्जर्व किया कि the parts have to be equal. So अभी अ Fraction, देखिए Fraction तो हमें पता है, अभी हमें यहाँ पर फैमिलियर है अबाउट द Fraction. तो लेट अस यहाँ पर देखिए जो डिस्कशन उन्होंने किया है वो हम फिर से दोहराते हैं। A fraction means a part of a group of a region. So five upon twelve कैसे रीड, आप यहाँ पर फाइव ट्वेल्थ भी कह सकते हैं, फाइव अपॉन ट्वेल्व भी कह सकते हैं, कोई बात नहीं। ओके, तो यहाँ पर नॉर्मली उसे रीड किया जाता है five upon twelve is a fraction. So we read it as, okay, so we read it as five twelve. हम यहाँ पर उसे रीड कैसे करेंगे, फाइव ट्वेल्थ यहाँ पर उसे रीड करेंगे। Okay, so what does twelve stand for. Okay, यहाँ पर जो ट्वेल्व है वो क्या स्टैंड करता है, उसका मीनिंग क्या है यहाँ पर। So it is a number of equal parts into which the whole has been divided. जो पूरा होल है उसे डिवाइड किया है ट्वेल्व पार्ट्स में, देन उसमें से फाइव पार्ट्स हमने यहाँ पर ले लिए हैं। सो फाइव अपॉन ट्वेल्व यहाँ पर क्या हो जाएगा, सो फाइव ट्वेल्थ यहाँ पर मतलब फाइव पोर्शन हमने लिए हैं ट्वेल्व में से। So what does five stands, it is a number of equal parts which have been taken out. So here five is called the numerator, उसे हम क्या कहते हैं, न्यूमरेटर, एंड जो नीचे है उसे हम कहते हैं डिनोमिनेटर। क्या कहते हैं, आपके नोटबुक में लिख लीजिए, जो यहाँ पर ऊपर वाली, एक काम करिए ऐसे लिखिए, एक लाइन ड्रॉ करिए और उसके ऊपर जो होता है उसे ऐसे एरो करके लिखिए न्यूमरेटर। क्या लिखना है, न्यूमरेटर, एंड नीचे ऐसे एरो करके लिखिए डिनोमिनेटर। कई बच्चों को ये पता ही नहीं होता है डिनोमिनेटर का मतलब क्या होता है, डिनोमिनेटर कहाँ होता है। ओके, अगर अभी अभी देखिए आगे आने वाले स्टैंडर्ड आपको जस्ट कहा जाए कि न्यूमरेटर में ये वैल्यू पुट करिए, डिनोमिनेटर में ये वैल्यू पुट करिए, डिनोमिनेटर को कंपेयर करिए न्यूमरेटर में। अभी आ, आपको नेक्स्ट स्टैंडर्ड में जो वर्ड्स प्रॉब्लम हो जा होते हैं वहां पर भी न्यूमरेटर डिनोमिनेटर पे बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके, Fraction में जो अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होते हैं, ओके, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन क्या होते हैं नेक्स्ट स्टैंडर्ड नेक्स्ट चैप्टर में भी लर्न करने वाले हैं। तो न्यूमरेटर क्या होता है, आपको कहा जाता है कि न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर इसमें ये ऐसे वैल्यू है, उसमें कंपैरिजन है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से ट्वाइस है, तो आप उसकी वैल्यू फाइंड आउट करिए, ऐसे पूछे जाते हैं। तो आपको न्यूमरेटर क्या होता है, डिनोमिनेटर क्या होता है, वो अंडरस्टैंड कर लेना है, अच्छी तरह से पता होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए फोर अपॉइंट 15 में 4 is written in the numerator and 15 it is in the written in the denominator, correct ना? सो यहाँ पर देखिए 3 is in the numerator and 7 is in the denominator. Okay, तो ये होता है Fraction. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर हमें क्या पता चल रहा है कि जो फ्रैक्शंस होते हैं ये सभी यहाँ पर ऊपर एंड नीचे क्या होते हैं, ये सभी होल नंबर्स ही होते हैं। ओके, फ्रैक्शंस में होल नंबर्स होते हैं, ये भूलना नहीं है। So play this game, you can play this game with your friends. आपके साथ भी आप ये खेल सकते हो फ्रेंड के साथ। Take many copies of the grid as shown here. आप आपकी जो बुक होती है, देखिए ऐसे ग्रिड वाली आपके पास बुक होंगे, आपने अर्लियर, अर्लियर स्टैंडर्ड में यूज किया होगा, ऐसी अगर बुक आपके पास पड़ी हो तो आप उसे भी ले सकते हो। So take many copies of the grid. So consider any fraction से हाफ। ओके, यहाँ पर देखिए इसका हाफ मुझे पोर्शन कलर करना है। Okay, so each one of you should shade half of the grid. आपको क्या करना है, हाफ ऑफ द ग्रिड यहाँ पर कलर करना है। कैसे करेंगे, अभी देखिए मुझे अगर ये पूरे का हाफ मुझे पोर्शन कलर करना है तो मैं यहाँ पर इसे पूरा ये जो पोर्शन है यहाँ पर इसे कलर करूंगा। ठीक है, आई, आई थिंक आपको ये समझ में आ चुका होगा। तो स्टूडेंट देखिए हाफ यहाँ पर हम इसे डिनोट करेंगे। सो, स्टूडेंट्स आज हमने इस लेक्चर में क्या लर्न किया है, आज हमने देखा फ्रैक्शंस क्या होता है, उसका जस्ट इंट्रोडक्शन देखा, uh, जो हमने प्रीवियस स्टैंडर्ड में लर्न किया था उसको जस्ट रिकॉल किया। Fraction में ऊपर जो लिखा जाता है उसे हम कहते हैं न्यूमरेटर एंड जो नीचे वैल्यू लिखी जाती है उसे डिनोमिनेटर कहते हैं। And always fractions are in all the values, मतलब न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में जो वैल्यूज होती है वो क्या होती है, होल नंबर्स में ही होती है। ओके, आई थिंक अभी आपको पूरा आज का लेक्चर समझ में आ चुका होगा। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट के वीडियो में हम एक्सरसाइज जो आपकी है उसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.